नमस्तार आप सबका स्वारत है और आईए आज आप बात करते हैं एक नए टॉपिक पे जिसका नाम है सुगम में भारत अभियान एक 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 जना गुवारे में ये बात करते हैं ये है क्या पुरा सुगम में भारत अभियान जब भारत सरकार के सुगम अभारत अभियान की टिल राइन माल 2,20 तब कर दिया गया है ये इस अभियान का उत्धेश सारव जीने की स्थानों को दिव्यांगों के अंपूल वनाना है। जो, आप देख रहे होंगे, हर जगह दिव्यांग जब नहीं जा सकते हैं। उस तरह का उनकी व्यवस्था नहीं होती है. उस तरह का सेट अप नगी होता है. तो यह जो भारत सरकार ने पूरे देश में जितने भी सर्थ खान हैं, वहां पे हिसाब से वूरी तरह से सेट अप किया जाए, इस्थान को प्रेवलब किया जाए कि वहां पहुश सकें और अपना काम कल सकें, तो से जिल्यांग जन्द के लिए दिक्कत ना हो, किसी का कार का, यह वही अभ्यान है, और 3 दिसंबर 2015 को प्रदान मंती द्वारा लॉंच किया गया था इस अभ्यान को, और दीड़े दीड़े इसमें काम किया जा रहा है, जो जैसे समय बढ़ता है, इसको और आगे बढ़ा दिया जाता है, इसका उत्यस जो है, देश भर में दिव्याम ज जनों की आवजाई को निर्मात बनाना है, या आप लोग गए होंगे कई सारे जगाँ पर चाहिए, स्पूलों चाहिए, कालेज चाहिए, अस्पिटाल या कहीं भी, तिव्याम जनों के लिए बहुत अच्छा प्यवस्ता नहीं होता, सीरिया वालाई दी जाती है, या ये अच्छी ये पहल है कि वो भी हमारे देश के हमारे समाज के हिस्सा है, उन्हें कोई तकलीप नहों हो, इसको दियान में रखके किया ड़ा है, तो अच्छी बात है, अच्छी पहल है, सराहनी है, और इस वियान की डेड़ लाइन अभी 2020 कर दी गई है, बढ़ाकर 2020 मार्स कर दी गई है, उमीद है जल से जल बहतर हो जाएगा, तो 50% सरकारी बहुनों को देवियान देनों के लिए सुगम बनाना है, इस योजना कित है, यह 50% सरकारी बहँन है, जहां पे उनकी जरूत जाता होती है, उनको, मतलब वो ज्यादा आते जाते हैं और उस तरह का उनकी जरूतों को ध्यान में रखते हैं यह चीज़ बनाए गया है, तो यह अभियान अभी और कंटी जी होने वाला है, 2020 मार्च तक, और जल ही यह पूरा सेट अप तयार होने वाला भारत सरकार का, उमीद है यह जल से जल पूरा हो जाने का, तो यह था सुगम बहारत अभियान, जोती सी जानकारी इसके बारे में हमने आपको दी है, अमीद आपको पसंद आया होगा, तो इस तरह के वीडियो देखने के लिए आप वहारत साथ जोड़े रहिए, तो यह वीडियो देखने के आप सबका बहुत बहुत तहन्योंदे, तहन्योंदे.